क्या आपको multiple ad accounts को manage करना है या फिर anonymous web browse करना है उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि anti-tech browser को कैसे use करना है आज हम लोग उसी के बारे में बात करने वाले हैं कि free में कौन सा है आप पर अच्छा anti-tech browser है और उसको कैसे हम लोग यहां पर use करेंगे क्या उसकी settings रहें कि A to Z सब क कुछ बताऊंगा आज के इस वीडियो में मेरा नाम है क्रिपी इशाडवानी आज हम लोग बात करने वाले हैं डॉल्फिन आंटी के बारे में जो कि आपको free में काफी अच्छा प्लान दे देता है to start with it's a great browser to start with for free आज हम लोग उसकी पूरी settings देखेंगे so without any further delay let's get started शुर करने का प्लान करते हो तो इसलिए इसका नीचे आप लोग लिंक से जाके देख सकते हो then you can go to pricing section और यहां पर you can see free में यहां पर आपको 10 browser profiles मिल जाएगी so यहां पर आपको try free पे click करके account अपना बना देना है you can just sign it up यहां पर email लाल लो password लाल लो और यहां पर you can enter a promo code क्रेपेश ताकि जबी आप लोग अप्ग्रेड करो तो यहां पर आपको extra 20% को off मिल जाए वह भी मैं आपको आगे बताऊंगा कैसे अप्ग्रेड करना है यहां पर आपको अपना पूरा account बना लो email verify कर लो free में कोई यहां पर card details नहीं डाननी पड़ेगी आपको एक बार आ जैसे ही आप लोग open करोगे dolphin कोच इस तरह का आपको interface दिखेगा यह जो profiles वाला section है this is your main profile यहां पर आप लोग 10 profiles free में create कर सकते हो तो सबसे पहले आप अपनी profile को create करते हैं यहां पर जाना है आपको उपर plus पे गलिक करूँगा create profile here you will enter all the details इसको एक ऐसे समझों कि आपको एक you can select status status में new ready ban या फिर आप अपने custom status भी डाल सकते हैं जैसे कि अभी a new account है तो I'll click new अगर बैन हो गया तो इसको बैन में डाल लूँगा ready है मतलब यह अब ready है ads run करने के लिए तो you can have status like this tags अगर आपको इसको separate करना है जैसे FB के सारे accounts I'll like to separate तो यहां पर मैं FB का tag डाल दूँगा and उसके बाद this is important कौन सा operating system यहां पर जाना चाहिए बहुत लोग यहां पर mistake करते हैं वो क्या mistake करते हैं कि मान लीजे मेरा जो operating system है जो मेरे original laptop का operating system है वह विंडोस का मैं आप मैं Mac OS select करना है यह Linux select करना है आपको यह नहीं करना है जो आपका basic operating system रहेगा मेरे case में Mac है तो यहां पर मैं Mac ही select करूँगा वो क्यों वो इसलिए क्यों होता है fonts यहां पर different रहते हैं Windows के fonts अलग रहते हैं Mac OS के अलग रहते ह अगर कोई उनका bot देखेगा और आपको Windows पर Mac के fonts दिखेंगे तो एक red flag वहाँ पर create हो जाता है इसलिए आपको जितना हो सके उतना similar ही profile यूज करना है कम से कम उनको red flags generate करने है इसलिए जो आपका base operating system है वही select करेंगे हम लोग next यहां पर आता है profiles यह सिर्फ आपके separation के कर देगा अपके सिलेक करोगे तो fb पे bookmarks लगा देगा automatically आपके लिए login कर देगा Google पे भी same वहसा ही करेगा तो नन यहां पर select करेंगे हम लोग आपके functionality में कोई major difference नहीं आएगा उसके बाद very important is to have a proxy proxy क्या होती है उसके लिए मैं एक separate video बनाया था proxy VPN के बारे में वह आपको separately purchase करना पड़ेगा free proxy कभी मत use करना it's like अपने पहर पे कुलाड़ी मानने वाली बात हो जाएगी क्योंकि free proxy देखो सभी लोग use कर रहे हैं सभी लोग उससे तरह तरह के काम कर रहे हैं तो आप लोग नहीं चाहते कि उन तरह तरह के काम से आपको relate किया जाए इसलिए आपको cost almost similar ही है दोनों के discount coupon code भी है मेरे पास आपको मेरे नीची देगाई link पर मिल जाएंगे जैसी जाओगे you will get 20% off तो I'll recommend proxy seller यहाँ पर proxy seller के आपको थोड़ा जादा better मुझे performance देखने को मिली है in my case अभी तक और smart proxy भी है smart proxy यहाँ पर मिने login मगरे करके रखा है residential ISP data centers और बहुत सारी यहाँ पर proxy जे इसकले में separate video बना दूँगा residential ISP data centers में क्या फरक रहता है in short बता हूं तो आपको residential पर जाना चाहिए पहले preference और ISP proxies भी अच्छी है smart proxy में फिलाल ISP में India proxy नहीं है यह मेरा proxy है यह सारी information इसने मुझे दे दिया आपको simply copy कर देना है जो भी जहां से भी आप लो proxy करीद होगे वह आपको information दे देगा आपका address, port, username, password वहां से आपको मिल जाएगा once you have that ऐसे यहाँ पर फिलाल मैं SOX 5 पर ले लेता हूं this is my SOX 5 proxy यहाँ पर मैं copy कर लूँगा I'll go back to my browser यहाँ पर प्रोफाइल बन रही थे हमारी यहाँ पर I'll click paste and then check connection making sure कि यह work कर रहा है कि नहीं कर रहा है जी हाँ यह work कर रहा है यहाँ पर Florida और यह पूरी information आ चुकिए है तो हमेशा proxy लगा कर गे ही अपने अंट्रेटेक ब्राउजर को यूज करना विदाउट proxy यूज करोगे तो वो डिटेक्ट हो जाएगा तो कोई मतलब नहीं है जब आपके IP address लिवील हो जाएगी तो proxy आपको यूज करना ही करना है एक अच्छी proxy खरीद लेना उसके बाद तो स्काय स्कानर काइड में इक माई ट्रिप काइड उसी तरह वह कैसे दिखाता है वह cookies में आपका डेटा है यहां पर से रहता है तो कुकी से पता जलता है कि यूरा रियल परसन अगर आपकी कुकी जी नहीं है तो उसको पता जल जाएगा कि यार इस अकांट को सिर्फ यहां पर से मिलेगा और उसके बाद वेवाटी सी ओफ रियल ऑल्टर इसको यूरा इसको यू कीप टू रहेगा नॉइस भी कर सकते हो बट कभी कवारें आपर नॉइस ही डिटेक्ट कर लेते कि अच्छा नॉइस किया तो हो सकता है कि वह लोगा यूज कर रहे हो इसलिए यहां पर आपको चेंज करने के रिक्वार्मेंट नहीं है जैसी यहां पर आप लोग न्यू फिंगर्प्रिंट पर क्लिक करोगे आपके लिए डिसाइड कर देता है तो यू डोंट नीड तो चेंज देस इन माय रिकमेंडेशन वेब जीप्यू क्लाइंट रियाक्स रियल time zone time zone मैं लोग यहां परिकव बलती कर देते हैं कि इसको manual कर देते हैं and proxy उस्काइड तो इसको आपको आपको आइजने देना है अगर आप लोगे पे proxy नहीं उसकर रहे हो for some reason तो you can select it manual और जिस भी location पर आप लोग को चाहिए timezone वो set कर सकते हो मेरे साब से auto और proxy का combination best रहता है language, English select कर सकते हो, manual जाओ तो but again proxy यूज़ कर रहो तो auto पर रहने देना then there is CPU and memory बहुत सारे लोग यहाँ पर भी गलती करते हैं वो इसको 32GB, 128GB करते हैं कि उनको ऐसा लगता है कि उनकी performance नहीं बढ़ जाएगी लेकि यह virtual machine है, यह सिर्फ दिखाने के लिए रहती ही कि सामने वाली website को क्या आपकी specifications दिखानी है तो यहाँ पर आपको बहुत जादा नहीं करना है आपको unique नहीं बनना है, आपको blend in होना है जैसे maximum pieces रहते हैं, आपको उनके साथ में आपको blend in होना है इसलिए जो default settings रहती है, आप लोग उसकी को रहने देना है आपको changes मत करना, in my recommendation, these are the best जो default settings है Mac address, off, manually, again, इसको भी off रहने दोगे तो अच्छा है manually डालने के आपको requirement नहीं है device name, you can enter some names manually लेकिन क्या होता है, कभी कभा जैसे Mac Pro है और यहां पे कुछ और settings है, आपकी screen की यहां पे कुछ और settings आ रही है तो it can raise a flag कि Mac Pro तो actual में उस specification का आता ही नहीं है जिस specification का आपको यह बना रहे हो तो until and unless you are absolutely sure कि Mac Pro पे यह सारी settings है Mac Pro actual में इस settings में आता है, तो ही use करना वरना इसको off रहने देना screen की बात करो, तो screen you can keep it to real अगर आप लोग कोई laptop अगरे यूज कर रहे हो simple सा desktop यूज कर रहे हो, तो keep it to real if you are using a external monitor या ऐसे कुछ अलग-अलग monetize यूज करो जिसके काफी high definition है, white screen है तब आप लोग मैनुवली सिलेक्ट करके, you can select a resolution 2K यह 4K वाला resolution you can select, यह in fact 1080p is also good enough, the reason being कि आपको यह पर blend होना है, इसलिए keep the resolution to real और अगर कुछ external device यूज कर रहे हो, तो manual कर देना, media devices real ports protect, do not track, अगर इसको on है तो इसको off कर देना, you want to track and this is how the complete profile should look like and once you are done with the settings, I'll go and click create this is account, this is their creating, I'll check the connection if it's working, okay it's working, this is my IP address and then I'll click start and here my browser will open and this is the browser जहाँ पर में यहाँ पर सारी settings रहेगी, जहाँ पर मैं सारी चीज़े अक्सेस कर सकता हूँ, I'll type my name, Kripesh Aadwani यह रहा मेरा blog and this is how it will look like यहाँ पर आपका सारा जो भी एक account जो भी आप लोग सेपरेट वगरे बनाऊगे, you can do it here, यह आपकी profile बन गई, यह एक profile बनी है, इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर 10 profiles बना सकते हो for free इसको मैं यहाँ पर stop कर देता हूँ and यह था आपका basic working, basic profiles की working, इसके बाद में बाकी settings अब आपको यहाँ पर quickly बता देता हूँ on left hand side, यहाँ पर सारी proxies को आप लोग मैनेज कर पाओगे and here, scenarios, paid plan पर बनाता है bookmarks, यहाँ पर you can have common bookmarks जब भी भी आप लोग कोई profile create करोगे, तो उसमें automatically यह सारे bookmarks जो भी आप लोग यहाँ पर create करोगे, वो automatically add हो जाएंगे same यहाँ पर extensions के लिए you can have some common extensions जो भी आप लोग प्रोफाइल आड करोगे, उसमें आपके common extensions यहाँ पर add हो जाएंगे automatically सिर्फ जो भी आपका chrome web store का URL हो, उसको यहाँ पर लाके paste कर दो, जैसे कि grammarly हो गया काफी common extensions है, सब लोग यूज़ करते है, you can just paste the URL here क्यों यह आपको करना चाहिए, ताकि आपकी जो profile है वो ज्यादा genuine लगे, ऐसा नहीं लगे कि एकदम fresh profile है, अगर आप लोग यहाँ पर browser का bookmarks यूज़ कर रहे हो, extensions यूज़ कर रहे हो तो it seems कि हाँ ठीक है, बंदा genuine है, आप लोग अपने common bookmarks और common extensions जाल दे रहे हैं users, you can have just one user in a free plan, API automation यह ज्यादा agency वालों के लिए जो बहुत ज्यादा account वोगरे, farm करते हैं जिनको automate वोगरे करना रहता है, तो अभी यहाँ पर मैं jump in नहीं करूंगा, थोड़ा complex हो जाए गए, basic settings पर आ जाते हैं यह वाम-up stage पर है, and then logout and basic settings, you can pay now, you can upgrade your plan, for example, 10 profiles here is free, I'll click upgrade plan, if you want, if you need more profiles, 20 profiles here, you can pay 10 dollars extra, if you want 30 profiles, you can pay 20 dollars extra, go to payment, and then here you can select the card, अपने हापे card डाल दो, international card के आपको requirement रहेगी, and you can have a promo code, मेरा promo code भी है, अगर आपने मेरे नीचे देगा है, link से free plan लिया हो, in case future में upgrade करना हो, you can enter my promo code, Kripash, और आपको extra 20% का off मिल जाएगा, which is really good, अब इसके अलावा मैं आपको दो और अच्छे options देता हूँ, जो की paid है, लेकिन काफी अच्छे है, काफी popular है, पहला है multi login, बहुत पुराना है, बहुत अच्छा है, इनकी team भी अच्छी है, you can trust this one, इसकी pricing start होती है, pound 19 से, and 100 profiles is for pound 59 per month, इसका भी discount coupon code है मेरे पास, वो मैं नी इसके फायदे हैं, क्या इसके फायदे हैं, क्या इसके फायदे हैं, क्या इसके difference रहता है, paid और free में, mainly profiles का रहता है, और भी कुछ minor चीजे रहती है, उसमें क्या क्या difference है, वो सम्में आपको explain कर दूँगा, and then we have go login, ये भी काफी अच्छा option है, paid में, आपर $24 per month में, आपको Entity Tech Browser's का पूरा प्रोसेस समझ में आगया होगा, do let me know if you have any question in the comment section below, video अच्छा लगाओ, thumbs up दे रेना, channel को subscribe कर लेना, for more interesting videos, and I will see you guys in the next video, goodbye.